loksabha चुनाव 2024 का पांचवा चरण बेहद नजदीक है। 20 तारीख को पांचवें चरण में अगली सीटों पर मतदान होने जा रहे हैं, लेकिन बहुजन समाज पार्टी की स्थिति कुछ ठीक सी नहीं है। बहुजन समाज पार्टी यानी मायावती की पार्टी के पास इस समय कमान संभालने के लिए कोई भी नेता मौजूद नहीं है। akash anand को पद से निकालने के बाद बहुजन समाज पार्टी की मुश्किलें बढ़ चुकी हैं। कहीं ना कहीं मायावती को अब इस बात का एहसास है कि उन्होंने akash anand को कोऑर्डिनेटर के पद से हटाने का एक सबसे बड़ा और सबसे गलत निर्णय लिया था। वहीं कयास ये भी लगाए जा रहे थे कि बहुजन समाज पार्टी chandrashekharazad की पार्टी यानी आज़ाद समाज पार्टी के साथ गठबंधन करेगी, लेकिन उन सभी कयासों का अभी कोई भी मोड़ देखने को नहीं मिल रहा है। हालांकि chandrashekharazad लगातार mayawati को बहन जी बहन जी करके पुकारते रहते हैं, लेकिन अभी तक भी इन अटकलों पर, इन कयासों पर पूर्ण विराम नहीं लगता दिखाई दिया है, जिसका सबसे बड़ा कारण है क्योंकि mayawati ने इस चुनाव से पहले इस बात का ऐलान कर दिया था कि इस loksabha चुनाव में यानी इस महाचुनाव में वो किसी के साथ भी गठबंधन नहीं करेंगी। हालांकि अब बहुजन समाज पार्टी की गिरती और बिगड़ती स्थिति को देख, उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी का गिरता वर्चस्व देख mayawati अब एक कड़ा फैसला ले सकती हैं। जी हाँ, कयास लगाए जा रहे हैं कि akash anand को कोऑर्डिनेटर के पद से हटाने के बाद अब mayawati akash anand की पत्नी को बहुजन समाज पार्टी में एक बड़ी जिम्मेदारी दे सकती हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि हाल ही में akash anand ने तमाम रैलियों में और सबसे ज़्यादा चर्चित रैली सीतापुर की रैली में ब-, भारतीय जनता पार्टी और सीएम योगी पर तमाम तरह के बयान दिए थे, तमाम तरह के विवादित सिल-, तमाम तरह के विवादित बयानों का सिलसिला शुरू कर दिया था। उसके बाद से ही भारतीय जनता पार्टी ने बहुजन समाज पार्टी को बॉयकॉट करना शुरू किया, जिसके बाद mayawati ने कड़ा फैसला लिया और akash anand को कोऑर्डिनेटर के पद से हटा दिया, ये कहकर कि akash anand अभी मैच्योर नहीं है पार्टी की कमान संभालने के लिए। लेकिन अब अटकलें तेज हो चुकी है कि दिल्ली में मतदान से पहले और उत्तर प्रदेश में गिरती सियासत को संभालने के लिए अब बहुजन समाज पार्टी और mayawati एक कड़ा फैसला लेने जा रही हैं और कड़े फैसले के अंतर्गत अब akash anand की पत्नी को बहुजन समाज पार्टी में एक बड़ी जिम्मेदारी mayawati सौंप सकती हैं। अगर ऐसा हुआ तो कहीं ना कहीं akash anand के लिए एक बड़े झटके के रूप में सामने आएगा, क्योंकि वही akash anand जो एक समय पर बहुजन समाज पार्टी के कोऑर्डिनेटर के पद पर थे, आज अगर किसी और को mayawati वो पद दे देती हैं तो akash anand के लिए और बहुजन समाज पार्टी के लिए और सबसे बड़ी बात परिवार के लिए एक बड़ा झटका होगा। हालांकि अब देखना यह है कि क्या एक कयास सच साबित होते हैं, क्या akash anand की पत्नी को mayawati कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंपती दिखाई देती हैं। फिलहाल अब इस खबर पर आप क्या कहेंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं।